नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar. डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है। न्यूज बुलेटिन के मुख्य स्पॉन्सर हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। पादुका पूजन के साथ संपन्न हुआ मामा जी का पूर्णतिथि महोत्सव। शराब के नशे में चंदा पंचायत के मुखिया अजय गिरी गिरफ्तार। डीएम का निर्देश मिलते ही मुख्य मार्गों पर शुरू हुई वाहनों की जांच। शराब और दूध की वैन आपस में टकराई, चालक की मौत, वाहन छोड़कर भागे। टूटी पटरी से गुजरी पंजाब मेल, चालक ने लगाया इमरजेंसी ब्रेक। होप कंपनी ने लॉन्च किया बाजार में इलेक्ट्रिक बाइक। खेतों की सिंचाई करने गए किसान की करंट लगने से मौत। डीएम ने तीन जनवितरण प्रणाली की दुकानों का किया निरीक्षण।
कामधेनु नेक्स नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर।
अब खबरों की चर्चा विस्तार से। नया बाजार के सीताराम विवाह महोत्सव में एक फरवरी से प्रारंभ हुआ प्रिया प्रियतम महोत्सव 8 फरवरी को मामा जी के पादुका पूजन के साथ संपन्न हुआ। 8 फरवरी को उनकी पुण्यतिथि थी। आश्रम के महंत राजा राम शरण जी एवं अन्य पधारे संतों ने पादुका पूजन किया। पंद्रहवां प्रिया प्रियतम महोत्सव संपन्न हुआ। इस मौके पर श्रद्धालुओं के लिए भव्य भंडारे का भी आयोजन किया गया था। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, शराब के नशे में चंदा पंचायत के मुखिया अजय गिरी गिरफ्तार कर लिए गए हैं। यह वाकया बीते दिन बुधवार का है। सूचना के अनुसार उत्पाद विभाग की टीम चंदा गांव में मोती गिरी के यहाँ छापेमारी करने गई थी, क्योंकि मुख्यालय से इसकी सूचना मिली थी उनके यहाँ शराब बिकती है। उत्पाद विभाग की टीम ने वहां मौके से देसी और विदेशी शराब की कुछ बोतलें बरामद की। इसी दौरान मुखिया उत्पाद विभाग की टीम से सवाल जवाब करने पहुंच गए। पता चला उन्होंने भी शराब पी रखी है। इसी आरोप में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। अजय गिरी हाल ही में पंचायत भवन के लिए एक एकड़ जमीन दान देकर चर्चा में आए थे। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, डीएम का निर्देश मिलते ही मुख्य मार्गों पर वाहनों की जांच का सिलसिला शुरू हो गया है। यह जो आप नज़ारा देख रहे हैं, मुफस्सिल थाने की टीम मिसरवलिया और दानी कुटिया के बीच मुख्य पथ पर वाहनों की जांच करते यहाँ दिख रही है। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें, वह बाइक पर ट्रिपल लोडिंग, हेलमेट का इस्तेमाल न करना, ऐसे मामलों में पुलिस आपको कहीं भी कभी भी रोक सकती है, इसलिए बगैर वैध कागजात के वाहन न चलाएं। दोपहिया चालक हेलमेट का प्रयोग करें, कार वाले सीट बेल्ट का इस्तेमाल करें, अन्यथा जुर्माना देना पड़ सकता है। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, शराब और दूध की वैन आपस में टकरा गई। यह दुर्घटना अपने जिले से सटे दिनारा थाना के भानस ओपी अंतर्गत कटरिया गांव के समीप बुधवार की रात में हुई है। अपने इटाढ़ी थाना क्षेत्र के इंदौर गांव के रहने वाले मंजीत पाल, जो प्रतिदिन दूध की पिकअप लेकर कोचस जाया करते थे, वही रात में लौट रहे थे और उनके साथ एक बोलेरो टकरा गई। हालांकि तस्कर अपनी गाड़ी वहां छोड़कर भाग गए हैं, लेकिन उसमें से शराब निकाल ली गई है, ऐसी सूचना मिली है। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, टूटी पटरी से गुजर गई पंजाब में यह वाकया बीते दिन दरौली स्टेशन के पास स्थित हरिबलपुर गांव के का है। यहां सुबह ही सुबह सीमांचल एक्सप्रेस गुजरी और पटरी चटक गई। उसके पीछे पंजाब मेल आ रही थी। जब ट्रैक से गाड़ी गुजरने लगी तो पटरी खटखट की आवाज़ करने लगी। चालक ने इमरजेंसी ब्रेक लगाया। ट्रेन में अफरा तफरी मच मच गई, लेकिन कोई दुर्घटना नहीं हुई। फिर दानापुर की टीम ने पहुंचकर इसकी मरम्मत की। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, आरा पटना एनएच पर औद्योगिक थाना क्षेत्र के समीप होप नाम की इलेक्ट्रिक कंपनी ने अपना नया शोरूम खोला है। यहाँ इलेक्ट्रिक बाइक उपलब्ध है। हालांकि इससे पहले तक आपने स्कूटर शहर में देखे होंगे, लेकिन अभी बाज़ार में पहली बाइक यहाँ आई है, जो देखने में आकर्षक और पंचानवे किलोमीटर की रफ्तार से चलने वाली यह बाइक युवाओं के लिए काफ़ी आकर्षक लुक में बनाई गई है। आप उसका मॉडल यहाँ देख रहे हैं। होप कंपनी द्वारा प्रस्तुत इस मॉडल को देखने और ख़रीदने के लिए आप औद्योगिक थाना क्षेत्र से कुछ आगे सड़क की बाईं तरफ स्थित इस शोरूम में जाकर विधिवत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, खेतों की पटवन करने गए किसान की करंट लगने से मौत हो गई। यह मामला भरियार ओपी के भोला डेरा गांव का है। वहां के रहने वाले मुकेश कुमार, जिनकी उम्र लगभग बत्तीस वर्ष थी, बुधवार की दोपहर वे खेतों की सिंचाई करने गए थे। मोटर के लिए बिजली का तार बिछा था और उसका एक जगह अर्थिंग भी लगा था। उसी अर्थिंग के संपर्क में आने की वजह से उनकी दुखद मौत हो गई। उन्हें बचाया नहीं जा सका। इसको लेकर परिवार में मातम का माहौल है। चलते चलते आपको बुलेटिन की आठवीं सुर्खी बता दें, जिलाधिकारी अमन समीर ने बीते दिन सदर प्रखंड के दलसागर पंचायत अंतर्गत आने वाले तीन जन वितरण प्रणाली की दुकानों की जांच की। उन्होंने स्टॉक पूंजी से लेकर सारी सूची को देखा और आवश्यक निर्देश दिए। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं buxar खबर। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।